वेलकम दोस्तों, आज आपके सामने यहाँ पे FZX 149 cc Yamaha की तरफ से जो कि अभी अभी लॉन्च की गई है और इसका जो कि एक रेट्रो लुक ऑफ रोडिंग के लिए स्पेशल डिज़ाइन की गई है मेटल के मड गार्ड के साथ। और अभी यहाँ पे देखेंगे हम इसका फ्यूल टैंक भी जो कि एक मेटल में ही दिया गया है और इसका जो कि ignition switch same as it is F Z के वे पे ही लगाया गया है। और अब बात करते हैं यहाँ पे डिजिटल मीटर जो कि एक नया इंस्टॉल यहाँ पे हुआ है। अब देखते हैं इसके हेडलैम्प्स। तो हेडलैम्प्स यहाँ पे हमें सर्कुलर डिज़ाइन में दिए गए हैं जो कि एक क्लासिक लुक इसको में हमें देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे थ्री सेगमेंट्स में इसके डी आर एल्स को बांटा गया है जो कि आउटर रिंग के अंदर इसकी डी आर एल्स दी गई है जो कि हमेशा इसकी जलती ही रहेंगी। अब बात करते हैं हम यहाँ पे इसके प्रोजेक्टर लैंप की जो कि इसके मिड बिटवीन में दिया गया है जो कि आपको दिख ही रहा होगा, जैसे इसकी काफ़ी अच्छी खासी लाइटिंग हमें ऑन रोड देखने को मिल जाएगी। अब बात करते हैं इंडिकेटर्स की। तो यहाँ पे इंडिकेटर्स हेलोजन बल्ब के साथ हमें देखने को मिलेंगे जो कि एफ जेड में भी सेम ही हमें देखने को मिले थे। अब यहाँ पे बात करते हैं हम इसके शोकर्स की। तो शोकर्स में इन्होंने एक रबड़ ग्रिप्स जो कि रबर की जो ग्रिप्स यहाँ पे इंस्टॉल की गई हैं जो कि डस्ट रेजिस्टेंट यहाँ पे मिलेंगी। बाइबर के इसमें डिस्क ब्रेक्स अवेलेबल है सिंगल चैनल एबीएस के साथ। और इंजन के ऊपर हम देखें तो यहाँ पे मड फ्लैप ऑलरेडी यहाँ पे इंस्टॉल किया गया है जो कि एक मड रेजिस्टेंट भी हमें फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा। तो ये टोटल एक ऑफ रोडिंग बाइक हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पे साइड स्विच देखने को मिल जाएगा स्टैंड में जो कि बाइक को गियर शिफ्टिंग के दौरान अगर यहाँ इसको हम खोल देते तो ये ऑफ हो जाएगा। अब टैंक तो आप देख ही रहे हैं जो कि मैंने पहले ही बताया आपको कि इसमें मेटल टैंक यूज़ किया गया। अब बात करते हैं हम यहाँ के स्विचेज की। तो स्विचेज यहाँ पे हमें ऑन ऑफ डी आर एल्स के लिए दिया गया है और पास स्विच और high beam and low beam और इंडिकेटर्स और हॉर्न यहाँ पे हॉर्न यहाँ पे सिंगल हमें देखने को मिलेगा। तो हॉर्न की क्वालिटी क्वालिटीज़ में हमें कुछ खास देखने को नहीं मिलेगी। अभी बात करते हैं हम यहाँ पे इसके साइलेंसर की। तो साइलेंसर में भी इसमें एक काफ़ी अच्छा लुकअप भी इसका दिया गया है। तो साइलेंसर में आवाज़ में भी काफ़ी चेंजेस किए गए हैं। पीछे वाला जो डिस्क ब्रेक है सेम एज इट इज़ हमें एफ जेड वाला डिस्क ब्रेक ही मिलेगा। टायर साइज़ भी सेम रहेगा और निसिन की इसमें टायर ब्रेक्स यूज़ किए गए हैं। पीछे से अगर देखें तो हमें एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग पाइप इसमें लगाया गया है और एक ऑफ रोड बाइक हमें ये फुल देखने को मिल रही है।
अब बात करते हैं हम इसके ओवरऑल पीछे के लुक की। तो सेम एक एफ़ जेड का ही पार्ट हमें फुल्ली इंस्टॉल्ड दिया गया है और यहाँ पे शोकर पीछे वाला भी एक मोनो शोकर इसमें इंस्टॉल किया गया है। इंजन 149 cc इसमें दिया गया है। टैंक के अंदर ऊपर जो बैजिंग है, ये थ्री डी लोगो इसमें इंस्टॉल किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा लुक इसमें देखने को हमें मिल रहा है। हम बात करते हैं हम इसके कलर की। तो कलर वेरिएंट इसमें तीन से लेकर चार कलर्स इसमें देखने को मिल जाएँगे। डिस्प्ले के अंदर हम देख रहे हैं यहाँ पे तो ब्लू डिस्प्ले इसके अंदर दी गई है ट्रिप्स के साथ और टाइम इस, इसमें हमें देखने को मिल जाएगा। टाइम फैसिलिटी जो कि आजकल बाइक्स में सभी में आ रही है, जो कि हमारे लिए काफ़ी बेनिफिशियल फैसिलिटी जो कि है। यहाँ पे आरपीएम इसमें हमें सर्कुलेशन वे में देखने को मिल जाएँगे। तो की स्विच भी एफ़ जेड के तरीके से लगाई गई है, इंजन भी सेम है और सीट लगभग हमें एक अच्छी कंफर्टेबल सीट यहाँ पे मिल जाती है। अब देखो बाइक ऑफ रोडिंग के लिए तो हम यहाँ पे कैंपिंग वगैरह भी करते हैं तो वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी मिलती नहीं है हमें मोबाइल चार्जिंग के लिए तो यहाँ पे हमें मोबाइल चार्जिंग के लिए एक चार्जिंग सॉकेट इसमें दिया गया है ट्वेल्व वोल्ट का, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर इसमें इंस्टॉल किया गया है। तो इसको हम अच्छी खासी एक ऑफ रोडिंग बाइक मान सकते हैं, जो कि यामाहा की तरफ से हमें लॉन्च किया गया। Thank you so much for the watching the video.